अभी दो दिन के लिगे ये अंदोलन जो है अपनी जगा जहां पर चल रहा यहां पर ही चलता रहेगा सारी घिनावरी की प्रस्तिती का जैजा लेने के बाद वहां क्या कुछ चल रहा क्या नहीं चल रहा उन सब बातों को देखते हुए आगे का निरने लेंगे जो इससे पह तो सभी को निप्तारे के लिए अब हम शंबू से एक टीम लीडर्स की भेगें जे घनावरी जाकर सारियां प्रस्तितियों को जाजा लेगा और जो मैंने कहा था पि जो भी विरोधी दल अभी पंजाब में तेरा MPs हैं राजसाबा के मेंबर उनका किसी का बयान अभी नहीं में भी अभी तक सपष्ट नहीं किया यो क्या कहते वेक दिवसी अगर सतर आता है तो क्या वुन सब का निरना चाहिए कॉंग्रिस हो चाहिए अनने पार्टियों उनका निरना क्या रहेगा तो हम कहते हैं विरोधी दलों को यह स्थिति सपष्ट कर देनी चाहिए जैसे जो तरीके से जिस तरह के लोग भेजे जा रहे हैं जिस तरह से कल उन्होंने मीडिया की तारे वैन की भी काट कुट दी तो यह मतलब अंदोलन को बदनाम करने के लिए सरकार हर तरह का पर्यास करने का यतन करिया है हम सब देश के किसान मजदूरते शम्भू बाडर पे सब लोगों से अन्रोथ करेंगे यह अंदोलन इतना बड़ा हो गया इसको संभालने की जो भी सरकार की जंसियों द्वारा भेजे जारे लोगा उनको पहचानने की बहुत जरूरी है और यह जो कुछ हुआ यह आगे से ना हो इसके लिए आज हम बिल्कुल इसका परबंद करें देखेंगे जो कमांत्री पद्र जो इंटरनेशनल समझाओते वहां कभी भी मेडिकल के उपर या मीडिया के उपर अटैक नहीं किया जाता तो कल हमने देखा खनवरी खालसा एट का जो केम्प था मेडिकल का उसके उपर भी हमला हुआ जो हमारे लाइफ केर इधर प्रजेक्ट के जो हमारे यहां ऑस्पीटल के जो डॉक्टर से बोल रहे थे मैं स्टिचिस कर रहा था तो मेरे उपर उस समय बंप फेका गया तो यहां शंभू पर भी हो आप मीडिया पर भी जब पीस्पुली खड़े होते हैं तो मीडिया के इन में होते हैं भी आगे बढ़ना है तो पीस्पुली धंक से बढ़ना तो यह निंदनिये का कारवाई है बाहर सरकार जिस तरह से अर्द सैनिक फोर्सों का इस्तमाल देश के किसान मजदूर के ऊपर कर रही है यह पूरा देश देशरा इस बात का जवाब आने वाले समय म देना पड़ेगा